Maggi किसको पसंद नहीं है? दुनिया भर में Maggi के करोड़ों दीवाने हैं। इसके साथ ही भारत में तो Maggi इतनी पसंद की जाती है कि लोग Maggi को अलग-अलग ट्विस्ट के साथ बनाकर खाने लगे हैं। कभी पनीर Maggi तो कभी अंडा Maggi. लेकिन Maggi को लेकर बवाल भी कम नहीं हुए हैं। Nestlé वही कंपनी है जिसकी Maggi noodles और nescafe कॉफी के सभी दीवाने हैं। आपको याद होगा टू मिनट्स नूडल के बतौर मशहूर Maggi पर साल 2015 में बैन लगा था। तब Maggi के फैंस में उदासी भी देखी गई। हालाँकि सभी मानकों पर खरा उतरकर एक बार फिर से Maggi मार्केट में आई, लेकिन नए फ्लेवर के साथ। तो ये तो बात 2015 की थी, लेकिन 2021 में एक बार फिर से Maggi पर बैन के बादल मंडराते हुए नजर आ रहे हैं। दरअसल Nestlé कंपनी फिलहाल कुछ अंदरूनी डॉक्यूमेंट्स लीक हो जाने के चलते विवाद में आ गई है। असल में कंपनी के कुछ बड़े अधिकारियों के बीच कंपनी के खाने पीने की प्रोडक्ट्स को लेकर प्रेजेंटेशन शेयर किया गया। इसमें कहा गया कि Nestlé का बनाया गया ज्यादातर सामान healthy नहीं कहा जा सकता। जब एक अखबार ने इस लीक डॉक्यूमेंट्स के जरिए खबर छापी तो हंगामा मच गया। अब कंपनी साख बचाने की कोशिश में लगातार लगी हुई है। कंपनी ने कहा कि वो जल्द ही नए health strategy पर काम करेगी। Nestlé company Maggi noodles Bharat में सबसे ज्यादा खाई जाती है। आपको ये भी बात याद होगी कि Nestlé पहले भी भारत में Maggi को लेकर विवादों में फंस चुका है, जैसा कि मैं पहले ही बता चुकी हूँ। अब इस तरह की रिपोर्ट सामने आने से इस यूरोपीय ब्रांड को नुकसान हो सकता है। Nestlé का भारत में बहुत बड़ा मार्केट है। कंपनी भारत में चॉकलेट, नूडल्स, डब्बे वाला दूध, ड्रिंक्स आदि बनाती है और ज्यादातर भारतीय रोजमर्रा की जिंदगी में इन सब का इस्तेमाल करते हैं। तो ऐसे में सबके मन में एक सवाल है, क्या Maggi फिर से बैन हो जाएगी? क्या एक बार फिर से Maggi खाने के लिए नहीं मिलेगी या मार्केट में नहीं मिलेगी या भारत में इसकी मार्केटिंग कम हो जाएगी? इस वीडियो में फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए News World India.